दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम फाइल करेंगे ITR-2 को, जहां अगर आपने कोई Virtual डिजिटल एसेट को सेल किया है या फिर Crypto को सेल किया है, वहां आपको कोई कैपिटल गेन हुआ है, लॉस हुआ है, तो ITR-2 के अंदर आप कैसे दिखा सकते हैं। तो अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉई हैं तो आप सैलरी की इनकम दिखाना चाहते हैं, आपने कोई शेयर मार्केट के अंदर शेयर भी सेल किए हैं, म्यूचुअल फंड भी सेल किए हैं, वहाँ पर आपको कोई लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है वो भी दिखाना चाहते हैं दोस्तों, तो उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर भी मैं उसको ऐड कर दूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता है, तो इसलिए मैंने उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। सैलरी और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन शेयर्स या म्यूचुअल फंड्स पे आप उस वीडियो को देख लीजिए। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको ITR-2 के अंदर Crypto का गेन आपको कैसे दिखाना है वही दिखाऊंगा। तो चलिए डिटेल में अपनी वीडियो को देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपने इनकम टैक्स के पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। तो अगर आपने इनकम टैक्स के पोर्टल पर अभी तक अपना लॉगिन आईडी क्रिएट नहीं किया है, फर्स्ट टाइम आप आईटीआर फाइल कर रहे हैं, तो लॉगिन आईडी कैसे क्रिएट कर पाएंगे, तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाएं और देख लें। तो जैसे ही आप अपने इनकम टैक्स के पोर्टल पर लॉगिन करेंगे तो या तो आप फाइल नाउ पे क्लिक कर दीजिए दोस्तों, या फिर आप ई फाइल में चले जाएँ, यहाँ पर इनकम टैक्स रिटर्न सेलेक्ट कर लें, file income tax return assessment year में 2023-24 चूज़ कर लें, ऑनलाइन मोड चूज़ कर लें, कंटिन्यू कर दें। उसके बाद स्टार्ट न्यू फाइलिंग कर दें। उसके बाद देखिए इंडिविजुअल आ जाएगा, इसको कंटिन्यू कर दें। उसके बाद यहाँ पर आईटीआर फॉर्म जो है वो ITR-2 चूज़ कर लें। इसी तरीके से आईटीआर 1 और आईटीआर 4 के ऊपर भी ऑलरेडी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, आप जाएं और देख लें, उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ITR-2 चूज़ कर लें, प्रोसीड विद ITR-2 कर दें, लेट गेट स्टार्टेड कर दें। उसके बाद देखिए अगर आपकी इनकम 2.50 लाख से ज़्यादा है और अगर आप एक सीनियर सिटीज़न हैं और वहाँ पर 3 लाख से ज़्यादा है तो आप ये वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं चूज़ कर लेता हूँ, इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको ये एक जर्नल टैब ओपन होकर आ जाएगा, आपको कुछ करना नहीं है, आपको इस तरीके से नीचे इनकम डिडक्शन टैक्स और अदर सबको सिलेक्ट करते चले जाना है। तो यहाँ आप कुछ मत कीजिए, जैसा दिख रहा है वैसे ही रहने दीजिए। उसके बाद इनकम पे आ जाइए। तो देखिए जैसे ही आप इनकम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे टैब नजर आ जाएंगे। शेड्यूल सैलरी पे आपका टिक है, मतलब आप सैलरी की इनकम दिखाना चाहते हैं। शेड्यूल अगर हाउस प्रॉपर्टी दिखाना चाहते हैं तो इस पर टिक कर सकते हैं। कैपिटल गेन है, यहाँ पर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आ जाएगा, तो इस पर आप टिक किया हुआ है। तो मैं इन दोस्तों इनको मैं अनटिक कर देता हूँ, क्योंकि जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था सैलरी आपको कैसे दिखानी है ITR-2 के अंदर, कैपिटल गेन जो आपको शेयर मार्केट में आपने शेयर सेल किए, म्यूचुअल फंड सेल किए, वहाँ पे long term short term capital gain हुआ, वो कैसे दिखा सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपने कोई प्लॉट या हाउस भी सेल किया है तो वहाँ पर भी आपको कैपिटल गेन होता है, तो वो कैसे दिखा सकते हैं। इसके ऊपर आपको जो है डिटेल वीडियो मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जाएँ और देख लें। तो मैं इनको अभी अनटिक कर देता हूँ क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं ये नहीं दिखाऊंगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो मैंने अनटिक कर दिया है। नीचे आएंगे आप, देखिए थोड़ा और नीचे आ जाएंगे तो देखिए schedule VDA income from transfer of virtual digital assets, तो हम ये इस वीडियो के अंदर दिखाएंगे। तो इसके ऊपर मैं टिक किया हुआ है। सिमिलरली आप नीचे आएंगे तो देखिए अदर सोर्सेज अगर आपकी कोई इनकम है तो टिक कर सकते हैं। शेड्यूल स्पेशल इनकम, क्योंकि दोस्तों जो Virtual डिजिटल एसेट है इसके ऊपर स्ट्रेट फॉरवर्ड ही 30% टैक्स लग जाता है प्रॉफिट के ऊपर, तो इसलिए स्पेशल इनकम का केस हो जाता है, तो उसको भी मैंने टिक कर दिया है। थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए आपको कुछ इस तरीके से नज़र आ जाएंगे। अब आपको सिंपली ऊपर चले जाना है।
जो डिडक्शन वाला कॉलम है वो चूज़ कर लेना है। यहाँ पे डिडक्शन आपको नजर आ जाएगी सेक्शन एट्टी जी की, नीचे आएंगे तो ये एट्टी डी के अंदर अगर आपने मेडिक्लेम की पॉलिसी ली हुई है तो आप इसको टिक कर सकते हैं। इसी तरीके से शेड्यूल सिक्स ए के अंदर आप एट्टी सी से एट्टी यू के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं वो चूज़ कर लीजिए। फर्दर आप ऊपर जाएंगे तो टैक्स के कॉलम पे आ जाएंगे। तो देखिए ये ऑलरेडी टिक है, आपको कुछ करना नहीं है। नीचे आप आएंगे तो देखिए आपको schedule of tax of payment, schedule of tax deducted at source, तो ये टीडीएस वगैरह आपका कुछ डिडक्ट हुआ है तो आप जनरली दोस्तों इनको येस ही करके रखें, तो आप इनको जो है सेलेक्ट करके रखें। देखिए थोड़ा नीचे आएंगे, अब आप ऊपर चले जाएं दोबारा, आप अदर्स में आएंगे तो देखिए आपके शेड्यूल नज़र आ जाएंगे, साइला बाफला, आपको उनको टिक रहने देना है, कुछ नहीं करना है। जो भी आपके शेड्यूल यहाँ पे टिक हैं A M T, M T C, आप कुछ नहीं करना है, इनको टिक रहने दीजिए। अब आपके सारे शेड्यूल टिक हो चुके हैं, अब आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही कंटिन्यू करूँगा तो अब इसको कंटिन्यू को टिक कर देता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू कर देता हूँ। तो देखिए अब आपसे ये पूछेगा are you opting for new tax regime section one fifteen B A C. तो देखिए न्यू टैक्स रिजीम मैं चूज़ नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप न्यू टैक्स रिजीम चूज़ करते हैं तो आपको किसी भी तरीके का, अगर आप सैलरीड एम्प्लॉई हैं तो कोई भी एग्जम्पशन का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। इसी तरीके से आपने सेक्शन एट्टी सी से एट्टी यू के अंदर जो इन्वेस्टमेंट की है उसका बेनिफिट भी आपको नहीं मिलेगा। तो ये बहुत सोच समझ के आपको करना है। उसके बाद मैं इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले सैलरी एग्जम्पशन दिखा देगा। तो देखिए मैंने सैलरी एग्जम्पशन पे देखो टिक नहीं किया था, इसलिए मुझे कोई भी ये हाईलाइट नहीं कर रहा है। सिंपली मैं लास्ट में आ जाता हूँ, इसको कंटिन्यू कर देता हूँ। उसके बाद सेक्शन एट्टी सी के अंदर देखिए आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, डिडक्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। तो एट्टी सी एक फेमस इन्वेस्टमेंट का सेक्शन है जहां पर आपको वन पॉइंट फिफ्टी लाख तक की डिडक्शन मिल जाती है। आपको एल आई सी परचेज़ करते हैं, पी पी एफ अपना कटवाते हैं। इसी तरीके से आप पाँच साल के टैक्स सेवर एफ डी लेते हैं, होम लोन प्रिंसिपल हो गया, बच्चों की ट्यूशन फीस हो गई। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो देखिए आपको इसको सिंपली पहले आप येस कर सकते हैं और यहाँ पे अमाउंट फिल कर सकते हैं अगर आपका कुछ है दोस्तों एट्टी सी के अंदर, अदरवाइज़ आप नो कर दें इसको। थोड़ा सा नीचे आ जाएँ, उसके बाद देखिए एट्टी डी के अंदर अगर आपने मेडिक्लेम पॉलिसी ली है तो इसको येस कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा और नीचे आए, इस तरीके से आपको सारे ही सेक्शन यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। अब मैं इसको कंटिन्यू कर देता हूँ, उसके बाद इसको ओके कर देता हूँ। उसके बाद देखिए पार्ट ए जनरल इन्फॉर्मेशन, ये सारी ही इन्फॉर्मेशन आपको जो है वो कंफर्म करते चले जाने हैं। तो सबसे पहले मैं पार्ट ए जनरल इन्फॉर्मेशन को क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, नीचे आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल आ जाएगी। अब ये फाइलिंग स्टेटस के ऊपर क्लिक कर दीजिए तो ये बाय डिफॉल्ट ही आ जाएगा, कुछ करना नहीं है। नीचे देखिए are you opting for new tax regime, तो नो मैंने चूज़ किया था। थोड़ा सा नीचे आ जाएँ। अब ये आपसे रेजिडेंशियल स्टेटस पूछेगा, तो यहाँ पे सिंपली आप एक रेजिडेंट है वो चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको चूज़ करना है you were in India for one eighty two days और मोर ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, इसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए do you want to claim the benefit under section one one five H, तो इसको नो करना है आपको, बाकी सब नो रखना है। नीचे आ जाएँ, अगर किसी कंपनी में डायरेक्टर है तो येस कर सकते हैं, अदरवाइज नो कर दीजिए। इसी तरीके से अगर आपने अनलिस्टेड इक्विटी शेयर ले रखे हैं तो आप इसको येस कर सकते हैं, अदरवाइज नो कर दीजिए। तो जनरली ये नो ही होता है, तो आप इसको सेव कर दीजिए। उसके बाद बैंक डिटेल पे आएंगे, बैंक डिटेल को कंफर्म कर दीजिए। तो देखिए आपका जो पहला टैब है दोस्तों वो कंफर्म हो चुका है। इसी तरीके से आपको जो ये सारे टैब हैं वो कंफर्म करते चले जाने हैं। सेक्शन 112 जो है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है। अगर आपने कोई शेयर सेल किए हैं तो वहाँ पर आपको कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है, म्यूचुअल फंड सेल किए हैं, तो सिंपली आप कुछ नहीं करना। अगर कुछ नहीं है तो सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना, उसको कंफर्म कर देना है। उसके बाद आपका देखिए जो शेड्यूल रहेगा वो रहेगा VDA, income from transfer of virtual digital asset, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो इसके ऊपर मैं चलिए क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पूछेगा आपसे click the below button to add details to schedule VDA, तो आप इसको ऐड डिटेल कर दीजिए। उसके बाद देखिए सबसे पहले आपको जो भी Crypto आपने सेल किया है उसके लिए आपको चार चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। एक तो आपकी परचेज डेट क्या थी उस Crypto की, सेल डेट क्या थी, डेट ऑफ ट्रांसफ़र। देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ही ये कैपिटल गेन हेड के अंदर ले जाता है, जो भी आपको लॉस या गेन होगा। आपकी कॉस्ट ऑफ परचेज क्या थी और आपको कॉस्ट, आपको सेल कंसिडरेशन कितना मिला, उसको सेल करने पर अमाउंट कितना मिला, और यहाँ पे आपका प्रॉफिट एंड लॉस आ जाएगा या गेन या लॉस आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों क्या होता है कि अगर आपने बहुत कम ट्रांजैक्शन की हैं, 10-20 ट्रांजैक्शन की हैं, तो आप मैनुअली फिर भी यहाँ पर फिल कर सकते हैं। बट अगर आपके ट्रांजैक्शन सपोज करें 500 हैं, 700, 800, 1000 ट्रांजैक्शन है, तो उस केस में आपको इंडिविजुअल इंडिविजुअल करना ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसा ऑप्शन दिया नहीं हुआ है कि आप एक बल्क में कोई फाइल ऐड कर सकें। तो उसके लिए आप ITR-2 जो ऑफलाइन मोड होता है वो कैसे फाइल कर सकते हैं। वैसे तो मैंने I T R one के ऊपर ऑलरेडी ऑफलाइन मोड फाइल किया हुआ है, उसको आप देख लीजिए तो वहाँ से कुछ आइडिया आपको लग जाएगा। बट यहाँ पे आपको सिंगल सिंगल ट्रांजैक्शन ही देना पड़ेगा, तो आपके कम ट्रांजैक्शन है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप मैनुअली इसको ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे सबसे पहले तो डेट ऑफ परचेज और डेट ऑफ सेल को जो है वो चूज़ कर लेता हूँ। तो देखिए Crypto जो है, मैंने यहाँ पे आपको Crypto का नाम मेंशन करने की जरूरत नहीं है, सिंपली आपने किस तारीख को परचेज़ किया था वो देना है। तो 9 मार्च 2018 को Crypto परचेज़ की थी, उसको सेल किया 2 दिसंबर 2022 को। उसकी जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी 2 लाख रुपए थी और जो उसको सेल किया मैंने वो 2.5 लाख रुपए में किया। तो देखिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो होती है दोस्तों, इसमें किसी भी तरीके की कमीशन या फीस ऐड नहीं होनी चाहिए। तो क्या होता है, आप अपने जो भी प्लेटफॉर्म पे आप जो इसको ट्रेडिंग करते हैं तो आप उनसे जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट जो है वो मांग सकते हैं, या आप उस Crypto की साइट पर जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड आती है, नहीं होती है तो आप इनको मेल कर दीजिए या इनके लैंडलाइन हेल्पलाइन नंबर पर जो है फ़ोन करके आप इनको बता सकते हैं कि हमें आप अपनी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट जो है वो दे दीजिए फाइनेंशियल ईयर 22-23 के लिए। तो आपके पास जब वो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आ जाएगी तो आपके पास पूरी ही डिटेल आ जाएगी कि आपकी परचेजिंग क्या थी और आपकी सेल क्या थी। अदरवाइज़ अगर आपने कोई अपना पर्सनल रिकॉर्ड मेंटेन कर रखा है एक्सेल के अंदर कि किस तारीख को परचेज़ किया, किस तारीख को सेल किया, तो वो बहुत अच्छी बात है, आपका वहीं से काम हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आपको किसी भी तरीके की फ़ीस या कमीशन इसके अंदर नहीं आनी चाहिए। प्योरली आपके कितने कॉइन थे और कितने रुपए में परचेज़ किए, वही वैल्यू यहाँ पे आएगी। इसी तरीके से सेल के अंदर भी दोस्तों कितने कॉइन आपने सेल किए और कितनी प्राइस पर सेल किए वही यहाँ पर आएगा। इसके अंदर किसी भी तरीके की कमीशन फीस वगैरह जो है ऐड आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो ये सेक्शन है, जो इसके प्रोविज़न है वो साफ कहते हैं कि आपको केवल सेल वैल्यू और परचेज वैल्यू ही लेनी है, उसमें कोई सी भी कमीशन, कोई फीस आपने पे की उसका बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा डिडक्शन के अंदर। इसी तरीके से सेल के अंदर भी आपको प्योरली कितने कॉइन थे और कितने रुपए में सेल किया वही वैल्यू लेनी है। तो देखिए यहाँ पर प्रॉफिट जो आ गया है सेल करने पर दोस्तों वो 50,000 आ गया है। तो देखिए एक चीज़ और यहाँ बता रहा है, income from transfer virtual digital asset enter nil in case of loss. तो अगर यहाँ पे आपको लॉस हो जाता है तो फिर वो लॉस का बेनिफिट आपको नहीं मिलता है, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ही जीरो आ जाएगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो एक छोटा सा प्रोविजन मैं यहाँ आपको बता देता हूँ। पहली बात तो आपको पता ही होगा, जो भी प्रॉफिट आपको Virtual digital asset को सेल करने से होगा वहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड ही आपको 30% टैक्स लग जाएगा प्लस 4% एजुकेशन सेस।
बट अगर लॉस आपको हो जाता है तो लॉस का बेनिफिट आपको नहीं दिया जाएगा, लॉस के केस में इसको ज़ीरो कर दिया जाएगा। तो चलिए वो भी आगे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले इस इन्फॉर्मेशन को ऐड कर लेते हैं। तो ये मेरी इन्फॉर्मेशन जो है ऐड हो चुकी है। अब आपने एक दूसरी Crypto कोई सेल की होगी तो दोस्तों उसको भी ऐड करना पड़ेगा। तो ऐड अंदर के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए दूसरी Crypto भी मैंने ऐड कर ली है। यहाँ पर जो मैंने परचेज़ की थी चौदह अगस्त दो हज़ार बीस को परचेज़ की थी, सेल मैंने की नौ मार्च दो हज़ार तेईस को। अब देखिए यहाँ मैंने उल्टा कर दिया है, जो परचेज़ मैंने दिखा दिया वो टू पॉइंट फिफ्टी लाख की दिखा दी है, सेल दिखा दी है टू लाख रुपीज़ की। तो यहाँ मुझे फिफ्टी थाउजेंड का लॉस है, तो कायदे से यहाँ पर आपको माइनस फिफ्टी थाउजेंड दिखना चाहिए था, बट देखिए इसने आपको लॉस का बेनिफिट नहीं दिया, इसने यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड ही ज़ीरो कर दिया। तो Crypto के अंदर क्या है कि आपका अगर प्रॉफिट होता है तो वो आपसे थर्टी परसेंट टैक्स ले लेगा, बट अगर आपका लॉस होगा तो उसका बेनिफिट आपको नहीं देगा, जैसा कि शेयर मार्केट के अंदर या म्यूचुअल फंड के अंदर होता है। तो वहाँ तो क्या होता है, सपोज एक शेयर से आपको पचास हज़ार का प्रॉफिट हो जाता है और एक से आपको लॉस हो जाता है पचास हज़ार का, तो आपका ओवरऑल प्रॉफिट जो है वो ज़ीरो कर देता है और आपको किसी भी तरीके का टैक्स पे नहीं करना पड़ता है। बट Crypto के अंदर ऐसा नहीं है, Crypto के अंदर वो फिफ्टी थाउजेंड का जो प्रॉफिट होगा उस पर तो आपसे थर्टी परसेंट टैक्स ले लेगा, बट जो लॉस होगा उसको वो ज़ीरो कर देगा, उसको आपका सेट ऑफ का बेनिफिट आपको नहीं देगा। तो आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं कि गवर्नमेंट भी जो है कहीं ना कहीं चाहती है कि आप Crypto के अंदर ज़्यादा ट्रेडिंग ना करें, कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है वो डिस्करेज करती है Crypto के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से। तो इसका यही मतलब होता है। तो चलिए अब इसको ऐड कर लेते हैं। तो देखिए दोनों ही इन्फॉर्मेशन मैंने ऐड कर ली है, दो कॉइन मैंने सेल किए, दोनों की इन्फॉर्मेशन मैंने ऐड कर दी। थोड़ा सा मैं इसको साइड करूँगा। तो देखिए जो पहला कॉइन सेल किया था उस पर फिफ्टी थाउजेंड का मुझे प्रॉफिट हो गया था, जो दूसरा कॉइन मैंने सेल किया उस पर लॉस हुआ, लेकिन देखिए इसने लॉस को माइनस फिफ्टी थाउजेंड की बजाय इसने ज़ीरो कर दिया। तो यहाँ माइनस फिफ्टी थाउजेंड होता तो आपका ओवरऑल प्रॉफिट देखिए ज़ीरो हो जाता, बट क्योंकि यहाँ पे इसने जो लॉस को ज़ीरो कर दिया तो आपका ओवरऑल प्रॉफिट इसने फिफ्टी थाउजेंड ही दिखा दिया। अब आपको इसके ऊपर टैक्स पे करना पड़ेगा। तो चलिए थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, अब इसको कंफर्म कर लेते हैं। तो देखिए जैसे ही कंफर्म किया मेरा ये शेड्यूल भी कंफर्म हो गया है। इसी तरीके से दोस्तों देखिए जो बाकी शेड्यूल है मैं आपको कंफर्म करके नहीं दिखा रहा हूँ, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली इनके ऊपर क्लिक करते चले जाना है, उनको कंफर्म करते चले जाना है। इसी तरीके से साइला है, यहाँ सिंपली क्लिक कर दीजिए, कंफर्म कर दीजिए अंदर जाके। इस तरीके से बाफला को कंफर्म कर दीजिए। आप नीचे आएंगे तो देखिए शेड्यूल स्पेशल इनकम आप एक बार कंफर्म कर दीजिए, क्योंकि जो ये Crypto है इसके ऊपर थर्टी परसेंट स्ट्रेट फॉरवर्ड जो टैक्स लगता है वो स्पेशल रेट से लगता है। तो इस शेड्यूल स्पेशल इनके ऊपर क्लिक कर देता हूँ, नीचे आ जाता हूँ। तो देखिए जो section one one five B B H ये जो सेक्शन है इसे डील करता है, जो कि ये कहता है कि आपका जो भी यहाँ पर प्रॉफिट होगा उसके ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स लग जाएगा। तो देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड ही थर्टी परसेंट टैक्स लग गया है, फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर ही थर्टी परसेंट। आपको मैं ऊपर दिखा, दिखा देता हूँ दोस्तों इसको, एक मिनट, ये देखिए ये आपका स्पेशल रेट है, ये इनकम है, ये टैक्सेबल इनकम है और ये टैक्स देयर ऑन है। तो देखिए यही टैक्स जो है फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर फिफ्टीन थाउजेंड का टैक्स आपसे चार्ज कर लिया है, स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है थर्टी परसेंट टैक्स आपके ऊपर लगा दिया है section one one five B B H के अंदर। तो इसको आप कंफर्म कर दीजिए। तो देखिए ये शेड्यूल भी आपका कंफर्म हो चुका है। इसी तरीके से आप सारे शेड्यूल जो है कंफर्म करते चलिए, सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, यहाँ पे क्लिक करना, उसको कंफर्म करते चले जाना है। अब मैं नीचे आ जाता हूँ, देखिए मेरा शेड्यूल स्पेशल इनकम भी कंफर्म हो चुका है। अब मैं और नीचे आ जाता हूँ। अब देखिए मैं आपको एक लास्ट वाले जो तीन है ये करके दिखा देता हूँ, बाकी आप जो है सिंपली कंफर्म कर लीजिए। तो पार्ट बी टोटल इनकम में जब आप आएंगे तो इस पर क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे आपकी सैलरी की इनकम है नहीं, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है नहीं, कैपिटल गेन आपको फिफ्टी थाउजेंड का हो गया।
लास्ट में आएंगे तो देखिए capital gain chargeable at the rate thirty percent under section one one five B B H, तो ये फिफ्टी थाउजेंड का है, आपको नीचे आ जाएंगे, आप इसको कंफर्म कर दीजिए। तो ये शेड्यूल आपका कंफर्म हो गया है। अब जो टैक्स पेड है उसको भी कंफर्म कर दीजिए, तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, जो आप Crypto सेल की होगी, जब आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट मांगेंगे वहाँ से, वहाँ पे आपको टीडीएस की डिटेल भी नज़र आ जाएगी। तो नहीं तो आप अपना ट्वेंटी सिक्स ए एस एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स ए एस के अंदर जो भी आपका टीडीएस कटा होगा, चाहे वो सैलरी पे टीडीएस कटा हो, आपकी कोई अदर इनकम हो, जैसे आपका कोई एफडी का इंटरेस्ट हो, सेविंग का इंटरेस्ट हो, वहाँ पे कोई टीडीएस कटा हो। इसी तरीके से Crypto पे अगर आपका टीडीएस कटा होगा, सेक्शन वन नाइन्टी फोर एस के अंदर वो टीडीएस कटा होगा, वो आपको जो है ट्वेंटी सिक्स ए एस के अंदर नज़र आ जाएगा। तो ये डेटा जो है ऑटोमेटिकली आपका जो है ऑटो पॉपुलेट हो जाता है ट्वेंटी सिक्स ए एस से और एनुअल इन्फॉर्मेशन स्टेटमेंट से। तो ये ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पर आपको नज़र आ जाएगा। नहीं भी आता है तो आप उसको सिंपली जो है ऐड कर सकते हैं। आप देखिए ऐड जहाँ कहाँ जाकर करेंगे, T D S deducted at source on income, T D S deducted at source on income, in information में जाके आप जो है इसको ऐड कर सकते हैं। आप थोड़ा नीचे आएंगे तो देखिए अगर आपने कोई एडवांस टैक्स या सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे किया है तो यहाँ आपको दिखा देगा। तो मेरे केस में अभी कोई टीडीएस नहीं है तो मैं इसको कंफर्म कर देता हूँ। तो ये वाला शेड्यूल भी मैंने कंफर्म कर दिया है। अब part B T T I पे आप आएंगे तो इसके ऊपर दोस्तों क्लिक कर दीजिए। तो देखिए आपका जो टोटल टैक्स बन गया है इसने दिखा दिया है फिफ्टीन थाउजेंड का आपका टैक्स बन गया है। तो देखिए फिफ्टीन थाउजेंड का जो आपका टोटल टैक्स था, अब इसमें हुआ क्या है, फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर जो आपका प्रॉफिट था थर्टी परसेंट आपका टैक्स लग गया। बट क्योंकि आपकी इनकम जो है फाइव लाख रुपीज़ से ज़्यादा नहीं थी, तो उसमें क्या हुआ कि जब आपकी टोटल इनकम फाइव लाख से ज़्यादा नहीं होती है तो आपको ढाई लाख तक कोई टैक्स लगता नहीं है। ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर ढाई से पाँच जो है पाँच परसेंट लग जाता है। तो मैक्सिमम आपको दोस्तों साढ़े बारह हज़ार तक की जो है एट्टी सेवन के ए के अंदर रिबेट मिल जाती है। तो जो आपका टोटल टैक्स पंद्रह हज़ार था उसमें से साढ़े बारह हज़ार की आपको रिबेट मिल गई। तो जो बच गया टैक्स वो आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड टैक्स बच गया। आप थोड़ा नीचे आ जाइए, चार परसेंट इसमें एजुकेशन सेस ऐड कर दिया, तो जो टोटल टैक्स आपका हो गया वो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड हो गया। तो देखिए अब आप इसको यहाँ से पे कर सकते हैं। अब आप इसको पे कैसे करेंगे, तो इसके ऊपर भी ऑलरेडी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, जहाँ मैंने आपको बताया है कि आप अपना सेल्फ असेसमेंट टैक्स जो है कैसे पे कर सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाएँ और देख लें और उस टैक्स को पे कर लें। तो जब आप उस टैक्स को पे कर लेंगे दोस्तों, तो आपको क्या करना है, ये बैक टू शेड्यूल आ जाइए। तो दोबारा से आपने जो टैक्स पे किया था, पहले कंफर्म किया था, इस टैक्स पे के ऊपर आपको जो है क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए आप थोड़ा जब नीचे आ जाएंगे तो मैंने आपको बताया था कि ये आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगा advance tax and self assessment tax. तो ये जो एडवांस टैक्स और सेल्फ असेसमेंट टैक्स आपको नज़र आ जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको ऐड डिटेल करने के लिए बोलेगा, तो आपको सिंपली क्या कर देना है, इसके ऊपर ऐड डिटेल कर देनी है। तो ऐड डिटेल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपने वो जो छब्बीस रुपये का चालान पे किया होगा तो वहाँ पे आपको B S R code seven digit का जनरेट हो जाएगा, चालान सीरियल नंबर जनरेट हो जाएगा, डेट आ जाएगी और आपका अमाउंट आ जाएगा। तो वो देखिए चालान कैसा होता है पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो देखिए इस तरीके से आपका चालान जो है वो जनरेट हो जाएगा। ऊपर आपको नज़र आएगा I T N S number two eighty, यहाँ पे आपका PAN number, name, assessment year आ जाएगा।
Major head zero zero two one आ जाएगा, माइनर हेड में सेल्फ असेसमेंट टैक्स आ जाएगा, उसके बाद अमाउंट ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड आ गया। नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों आपको ये बी एस आर कोड नज़र आ जाएगा six three nine triple zero nine seven digit का, चलान नंबर आ जाएगा, टेंडर डेट आ जाएगी और अमाउंट ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। तो चलिए ये हम फिल कर लेते हैं। तो चलिए अब इसके अंदर हम ये सारी डिटेल को फिल कर लेते हैं। तो मैंने B S R code seven digit का डाल दिया है, चलान नंबर डाल दिया है, डेट डाल दी है, तीन जून दो हज़ार तेईस को ये चलान डिपॉजिट करवाया था, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड की अमाउंट थी। अब मैं इसको ऐड कर देता हूँ। तो देखिए जैसे ही मैं इसको ऐड करूँगा अब आप इसको कंफर्म कर सकते हैं। तो देखिए आपका advance tax and self assessment tax आपको छब्बीस सौ रुपये यहाँ पे दिखा देगा। तो अब आप इसको कंफर्म कर दीजिए। तो देखिए जैसे ही आप इसको कंफर्म करेंगे तो दोबारा आप पार्ट बी टी टी I में आ जाएंगे। अब इसको भी क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए टोटल टैक्स आपका पंद्रह हज़ार रुपये था, साढ़े बारह हज़ार आपको रिबेट मिल गई, पच्चीस रुपये आपका टैक्स लग गया, एजुकेशन से सौ रुपये लग गया, छब्बीस सौ आपका टोटल टैक्स हो गया। तो देखिए ये जो छब्बीस सौ रुपये आपकी ग्रॉस टैक्स लाइबिलिटी थी, एग्रीगेट टैक्स लाइबिलिटी थी, इसके अगेंस्ट अब आप ये टैक्स पेड कर चुके हैं फिफ्टींथ नंबर पर। तो छब्बीस रुपये आपका टैक्स पे हो गया। अब आपकी अमाउंट पेबल जो है वो ज़ीरो हो गई है। ना ही आपको कोई टैक्स पे करना है, अब ना ही कोई आपका रिफंड बनेगा, क्योंकि जो छब्बीस रुपये का टैक्स था आपने सेल्फ असेसमेंट टैक्स पे कर दिया है। अब थोड़ा नीचे आ जाएँ तो ये इन्फॉर्मेशन आप देख लीजिए। ये जनरली आपको नो ही करनी है, क्योंकि इसमें ये आपसे पूछता है have you have any income from any source outside India, have signing authority in any account located outside India, hold as beneficial और बेनिफिशियल और otherwise any asset located outside India. अगर आपके केस में है तो येस कर सकते हैं, अदरवाइज नो। तो जनरली ये नो ही रहेगी। उसके बाद प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करेंगे दोस्तों देखिए आपको कुछ इस तरीके से टैब दिखा देगा। यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक कर दीजिए, थोड़ा नीचे आएंगे, इसको प्रोसीड टू प्रीव्यू कर दीजिए। तो यहाँ पर आप आपको ये पूरा ही ITR-2 फॉर्म दिखा देगा, आपकी जनरल इन्फॉर्मेशन दिखा देगा, जो भी आपने इन्फॉर्मेशन फिल की होगी, कोई सैलरी की इन्फॉर्मेशन, हाउस प्रॉपर्टी की, अदर सोर्सेज की, Crypto की, long term capital gain, short term capital gain, house property पे या फिर शेयर्स के ऊपर या म्यूचुअल फंड, सारे ही आपको दिखा देगा। एक बार क्रॉस चेक आप कर लीजिए और कोई आपको लगता है गलती है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। आप लास्ट में आ जाएंगे, सिंपली आपको वेरिफिकेशन का टाइम मिल जाएगा, प्रोसीड टू वैलिडेशन कर दीजिए। आपकी ITR-2 वैलिडेशन हो चुकी है दोस्तों। अगर ये वैलिडेशन नहीं होगी तो आपको यहाँ एरर दिखा देगा, सिंपली आपको उस एरर के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड टू वेरिफिकेशन कर दीजिए, ई वेरीफाई कर दीजिए, कंटिन्यू कर दीजिए। अब आपको ध्यान रखना है जो ई वेरिफिकेशन आपको कराना है वो तीस दिन के अंदर कराना है। पहले ये टाइम आपको एक सौ बीस दिन का मिलता था, बट अब इसको घटाकर तीस दिन कर दिया गया है। तो मैं आधार ओटीपी का यूज़ कर लेता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू कर देता हूँ। अब I agree पे क्लिक कर देता हूँ, जनरेट कर देता हूँ आधार ओटीपी। हाँ, आधार ओटीपी फिल कर देता हूँ, वैलिडेट कर देता हूँ। और देखिए अब ये फाइनली आपसे एक कन्फर्मेशन मांगेगा, सबमिट कर दीजिए। आपकी रिटर्न सब सक्सेसफुली जो है सबमिट हो चुकी है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आपने कोई Crypto सेल की है या VDS सेल की है तो आप उसको ITR-2 के अंदर दिखा सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक और शेयर कर दीजिए, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much, have nice day, take care.